नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप स्वस्थ होंगे एवं मस्त होंगे तथा आपके परिवारजन भी कुशल मंगल होंगे। और इसी शुभकामना के साथ आज का टॉपिक क्या गिफ्ट डीड रजिस्टर्ड कराना जरूरी है आपकी सेवा में प्रस्तुत है। आज की वीडियो में दोस्तों तीन महत्वपूर्ण प्रश्नों का उत्तर हमें जानना है। What can be gifted, आप क्या चीज गिफ्ट कर सकते हैं। To whom a gift can be made, आप किसको गिफ्ट कर सकते हैं। And whether gift deeds registration is essential, यानी क्या गिफ्ट डीड की रजिस्ट्री कराना आवश्यक है क्या। आइए इन्हीं प्रश्नों का उत्तर आगे समझते हैं। सबसे पहला प्रश्न दोस्तों, व्हाट कैन बी गिफ्टेड। तो आप बोलोगे भाटिया जी ये तो मैं भी जानता हूं, बहुत सरल बात है सर। या तो आप एक मूवेबल प्रॉपर्टी गिफ्ट कर सकते हैं या आप एक इमूवेबल प्रॉपर्टी गिफ्ट कर सकते हैं। सर शेयर्स भी गिफ्ट किए जा सकते हैं, डिपॉजिट्स भी गिफ्ट किए जा सकते हैं, डिबेंचर्स भी गिफ्ट किए जा सकते हैं, बॉन्ड्स भी गिफ्ट किए जा सकते हैं। यहां तक कि अगर कोई immovable property in form of trademark, patent, licence के रूप में हो, उनका भी गिफ्ट किया जा सकता है। अब to whom a gift can be made, gift किसको किया जा सकता है दोस्तों? क्या केवल रिश्तेदारों को ही गिफ्ट किया जा सकता है या नॉन रिलेटिव्स यानी गैर रिश्तेदार या मित्रों को भी गिफ्ट किया जा सकता है? और क्या एक माइनर को भी गिफ्ट किया जा सकता है? सर इन सब प्रश्नों का उत्तर पॉजिटिव है, अर्थात आप एक रिश्तेदार को, गैर रिश्तेदार को, किसी मित्र को या इवन एक माइनर तक को भी आप अपनी प्रॉपर्टी, चाहे वो इमूवेबल प्रॉपर्टी हो चाहे मूवेबल प्रॉपर्टी हो, गिफ्ट की जा सकती है। तो आइए दोस्तों अब आपके सामने आज की इस वीडियो का सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न रखता हूं, whether gift deeds registration is essential और नॉट। कि आपने अपनी कोई संपत्ति, चाहे मूवेबल प्रॉपर्टी हो चाहे इमूवेबल प्रॉपर्टी हो, यानी अचल संपत्ति हो या चल संपत्ति हो, अगर किसी व्यक्ति को गिफ्ट करी तो क्या उसकी गिफ्ट डीड को रजिस्टर्ड कराना जरूरी है क्या? मैं आपके सामने प्रावधान रख रहा हूं sir, section 123 of transfer of property act 1882 जो हमारे भारतवर्ष में लागू है, वो क्या बोलता है कि for the purposes of making a gift of immovable property the transfer must be effected, point to be noted my dear friends, must be effected by a registered instrument signed by और on behalf of the donor and attested by at least two witness. यानी जब आप इमूवेबल प्रॉपर्टी अपनी किसी को गिफ्ट कर रहे हैं तो वो रजिस्टर्ड इंस्ट्रूमेंट से ही जाएगी और कोई रास्ता नहीं है उसे गिफ्ट करने का, और उसको कम से कम दो विटनेस साइन करेंगे। लेकिन जब आप मूवेबल प्रॉपर्टी गिफ्ट करते हैं सर, तो यही transfer of property act 1882 का सेक्शन 123 क्या बोलता है, for the purposes of making a gift of movable property, जैसे करेंसी, जैसे फॉर एन एग्जाम्पल कोई पर्टिकुलर प्रॉपर्टी से एयर कंडीशनर, से फ्रिज, से कार, से cooler, the transfer may be effected even including jewellery. ध्यान से सुनिए, for the purpose of making a gift of movable property the transfer may be effected, may be, law ने मस्ट नहीं बोला सर अब यहां पर, may be effected either by a registered instrument sign as aforesaid और बाय डिलीवरी। यानी आप डिलीवरी से भी दे सकते हैं और आप चाहें तो रजिस्टर्ड इंस्ट्रूमेंट से भी दे सकते हैं। ये रजिस्टर्ड इंस्ट्रूमेंट दोस्तों स्टेट गवर्नमेंट के पास में स्टैम्प ड्यूटी रजिस्ट्रार के यहां पर रजिस्टर्ड होता है और आप उस पर्टिकुलर गिफ्ट के इस तरीके के ट्रांजैक्शन को एक मूर्त रूप दे सकते हैं रजिस्ट्री के थ्रू। लेकिन अगर आपने रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट से नहीं किया तो भी सर गिफ्ट की वैलिडिटी पर किसी प्रकार का कोई संदेह नहीं उठाया जा सकता। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आज की इस वीडियो को आप उपयोगी पाएंगे। आपके महत्वपूर्ण सजेशंस के लिए मैं हमेशा आपका आभारी रहूंगा। आप इसी प्रकार से मुझे प्रेरित करते रहें। मैं कोशिश करूंगा नए-नए एवं ज्ञानवर्धक विषय आपके सामने टैक्स एवं लॉ से संबंधी लेकर के आता रहूं। मुझे सुनने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।